एपिजोड के शुरू में कैप्टन भूगी को दिखाया जाता है, जो एक दुर्भीन की मदद से किसी को ढून रहे होते हैं, तब ही पीजे से एक लेडी आ जाती है, और वो कैप्टन भूगी से पूस्ती है, कि तुम किसे ढून रहे हो, कैप्टन भूगी बोलता है, कि मैं अपने क्रू को ढून रहा हूँ फिर यहाँ पर पास्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हमें बताया जाता है कि कैप्टन बुगी के क्रू के साथ क्या हुआ था यहाँ पर सारे के सारे विलेज वाले कैप्टन बुगी के सारे के सारे पाइरेट्स को अपने village से भगा देते हैं और सारे के सारे pirate अपने ship पर चले जाते हैं यहाँ पर एक pirate बोलता है कि क्या सब लोग आ गए तभी पीछे से एक pirate बोलता है कि हमारे captain buggy अभी तक यहाँ पर नहीं आए हैं तभी एक pirate रोता हुआ बोलता है कि देखो मुझे captain buggy के यह तुकडे मिले हैं मतलब शायद से captain buggy अब नहीं रहे फिर यहाँ पर काबा जी को दिखाया जाता है जो बोलता है कि शायद अब captain buggy नहीं रहे अब हमारे इस pirate gang का क्या होगा मुझी बोलता है कि यह सब उन इस्ट्रोहेट pirate की वज़े से हुआ है काबा जी बोलता है कि मैं उस जोरो को नहीं छोड़ूंगा उसी नहीं मुझे हराया था फिर यहाँ पर लूफी और जोरो को दिखाया जाता है लूफी जोरो से पूछता है कि तुम्हें हाँ पर क्यूं बैटे हुए हो सोरो बोलता है मुझे यहाँ बैटना अच्छा लगता है फिर यहाँ पर उस ओप को दिखाया जाता है जो अपने chemical को मिला के अपने हत्यार को बनाने की कोशिश कर रहा होता है पर तभी वहाँ पर एक बड़ा सा धमाका हो जाता है और उस ओप बोलता है कि मेरा यह हत्यार कब बनेगा फिर यहाँ पर एक दूसरे आइलेंड को दिखाया जाता है जहाँ पर सारे के सारे बुगी के पाइरिट होते हैं और वो बुगी के लिए एक ग्रेव बना देते हैं और वो सब बोलते हैं कि हमारे कैप्टन बहुत ज़्यादा महान थे उनने हमारे लिए बहुत कुछ करा अब वो नहीं रहे तो इसलिए हमने यह उनके लिए ग्रेव बनाया है काबा जी बोलता है कि तुब समने बिलकुल सही बोला वो बहुत जादा महान थे अब उनके जाने के बाद ये सारी responsibility मेरे हातों में ही आती है ये सुनकर मोजी बोलता है कि तुमारा इससे क्या मतलब है मैं ही vice captain था इसलिए मैं ही इस पूरी की पूरी pirate ship का captain बनूँगा काबा जी बोलता है कि सपने देखना बंद करो मैं ही यहाँ का captain बनूँगा मोजी बोलता है कि इसका फैसला तो हम लड़के ही करेंगे चलो लड़ते हैं जो भी जीतेगा वो ही captain बनेगा और यहाँ पर उनकी लड़ाई बिलकुल start हो जाती है काबा जी और मोजी एक दूसरे पर बहुत तेजी से वार करते हैं पर उन दौनों की तागत बिलकुल एक जैसी ही होती है इसलिए वो बिलकुल एक जैसे ही लड़ रहे होते हैं और वो बोलते हैं कि शायद हमें इस लड़ाई को बहुत जादा तक हीचना पड़ेगा तब ही हमें रिजल्ट मिल पाएगा और ये कहने के बाद वो बापिस से लड़ना शुरू कर देते हैं और शाम हो जाती है और अभी भी वो सब लड़ रहे होते हैं काबा जी मोजी से बोलता है कि तुम अभी भी हार मान सकते हो देखो हमें लड़ते लड़ते शाम हो गई पर अभी भी कोई रिजल्ट नहीं निकला मोजी बोलता है चाहे कुछ भी हो जाए मैं हार नहीं मानूंगा और वो बापिस से लड़ना शुरू कर देते हैं फिर यहाँ पर रात हो जाती है और वो दौनों अभी भी लड़ रहे होते हैं और सारे के सारे पाइरेट वहाँ पर सो जाते हैं और मोजी का जो लोयन होता ह वो भी वहाँ पर सो रहा होता है और वो सपने में देख रहा होता है कि वो ही इस पूरे के पूरे शिप का कैप्टन बन चुका है और वो सोचता है कि उनके सामने एक बड़ा सा विलन आया और उसने एकी बार में उन सब को हरा दिया और वो ये सोच सोच कर नीद में ही काबाजी और मोजी के पास चला जाता है और वो उन दोनों को मुक्का मार देता है फिर यहाँ पर सुबा हो जाती है और यहाँ पर पता चलता है कि वो लॉयन ही जीत गया है और वो ही कैप्टन बन चुका है ये सुनने के बाद काबाजी और मोजी बहुत जादा गुस्सा हो जाते हैं कि उनने इतनी जादा महनत करी और ये लौयन ही कैप्टन बन गया वो लोयन बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कैप्टन बनने के बाद और वो बहुत ज़्यादा अपने आप पर प्रावड फील कर रहा होता है फिर यहाँ पर उस आइलेंड के आदिवासियों को दिखाया जाता है जिस आइलेंड पर बुगी के सारे के सारे पाइरेट रुके होते हैं वो सारे के सारे आदिवासी बुगी के पाइरेट को देखकर उनकी तरफ जाकर उन सब को घेर लेते हैं और वो उनसे बोलते हैं कि त इपने कैप्टन के पीछे जाकर खड़े हो जाती हैं। इससे दिखाया जाता है जो अपने क्रू को अभी भी ढून रहा होता है तब ही वो एक जगा पर देखकर बोलता है कि देखो सामने मेरी शिप खड़ी हुई है। कि एक इस जोकर की फोटो इस ग्रेव पर लगी हुई है। बुगी बोलता है कि तुम ऐसा कैसे कह सकती हो ये मेरी ही फोटो है ये किती सुन्दर लग रही है। कैपटन बुगी बोलता है कि इसका मतलब मेरे क्रूमेट मेरे बहुत ज़्यादा पास है। और वो ये कहने के बाद इधर से उधर देखता है और वो अपने क्रूमेट मेंसे मोजी और काबाजी को देख लेता है। और वो बोलता है कि मुझे अपने क्रूमेट मिल गए देखो वो वहाँ पर हैं और वो अपने क्रूमेट के पास चला जाता है। जैसे ही काबाजी और मोजी अपने कैप्टन को देखते हैं वो बहुत जादा खुश हो जाते हैं और वो बुगी को अपने गले से लगा लेते हैं और वो बोलते हैं कि हमें आप से मिलकर बहुत जादा खुशी हुई हमें तो लगा था कि आप अब नहीं रहे बुगी बोलता कि मुझे भी तुम से मिलकर बहुत जादा खुशी हुई है पर तुमारी ये हालत किसने करी मुझी ये सुनकर सोचता है कि उसने अगर कैप्टन भुगी को ये बताया कि हम उनके पद के लिए लड़ रहे थे तो वो बहुत जादा गुस्सा हो जाएंगे इसलिए वो बोलता ह कि कुछ अजीब से लोग यहां पर आए और उनने हमें मार दिया और वो यहां से हमारे साथियों को पकड़ के ले गए ये सुनकर भुगी बहुत जादा गुस्सा हो जाता है और वो कहता है कि मैं उन आदिवासियों को नहीं छोड़ूंगा फिर यहां पर उन आदिवासिय भी यहाँ पर मिले हैं हम इसका क्या करें उनका लीडर बोलता है कि इसे भी उनके साथ ही पका दो हम इसे भी खाएंगे फिर यहाँ पर कैप्टन बुकी को दिखाया जाता है जो एक पहाड के ऊपर से अपने तुकडों को कंट्रोल कर रहा होता है और वो उन सारे आदिवासि उसे देखकर बहुत जादा चौक जाते हैं कैप्टन बुकी अपने सारे के सारे तुकडों को अपने अंदर बापिस से कर लेता है और वो बोलता है कैप्टन बुकी पहले जैसा हो जाएगा और वो यह कहने के बाद पहले जैसा हो जाता है और वो बोलता है कि अम मैं किसी क भी नहीं छोड़ूंगा और ये कहने के बाद वो उन सारे आदिवासियों के ऊपर एक के बाद एक अटेक करना शुरू कर देता है और वो अपने सारे के सारे अटेक उन आदिवासियों पर करने लगता है जिसकी वज़े से वो सारे के सारे आदिवासियों को हार माननी पड़ हो जाते हैं और वो बोलते हैं कि हमें बहुत जादा खुशी हो रही है कि आप बापस आ गए जैप्टन बुगी बोलता है कि अब हम एक नई शुरुआत करेंगे और हमारा सबसे पहला टार्गेट होगा मंकी डी लूफी फिर यहाँ पर लूफी की शिप को दिखाया जाता है जहाँ पर लूफी सामने देखकर बोलता है कि देखो सामने एक टाउन दिख रहा है शान जी बोलता है कि वही है लॉक टाउन वही पर ही मुझे बहुत सारे इंग्रीडियन्ट मिलेंगे अपनी रेसिपी में उन्हें मिलाने के लिए जोरो बोलता है कि मुझे भी अपनी नई कटाना लेनी है क्योंकि हम मेरे पास बस एक ही कटाना है और मैं तीन कटाना यूज करता हूँ पीछे से उसौब बोलता है कि मुझे भी अपने लिए कुछ हतियार लेने है इसलिए ये शहर मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लूफी बोलता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा ये शहर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये वही शहर है जहां पर महान गोल डीरोगर पायरेट्स का राजा जन्मा था और यहीं पर ही वो मरा था